Classification of research को हमने तीन हिस्सों में तकसीम किया था by purpose: basic research, applied research और Evaluation Research. अच्छा, ये जो तीसरी कैटेगरी बाय पर्पस जिसको हम Evaluation Research कहते हैं, ये बिल्कुल रीसेंट डेवलपमेंट है। ये अगर आप आज से एक डेकेड पीछे कोई रिसर्च की किताब उठाएं तो आपको दो हिस्सों में ही मिलेगा, बेसिक रिसर्च और अप्लाइड रिसर्च। हमने बाय पर्पस अब एक और काम के लिए भी हम स्टडीज़ करते हैं, और वो है कि ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स या ऑन गोइंग काम जो चल रहे होते हैं उनकी इम्प्रूवमेंट के लिए, उनकी मॉनिटरिंग के लिए, उनकी प्रोग्रेस दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त है इसको जज करने के लिए, प्रोजेक्ट्स का इम्पैक्ट देखने के लिए जो आ, आ, हम उससे तवक्को कर रहे थे कि होगा वो हो रहा है या नहीं हो रहा, इसको देखने के लिए हम जो स्टडीज़ करते हैं उनको इवैल्यूएशन स्टडीज़ कहते हैं। अच्छा, इसको आपने और भी आसान करके समझना हो तो इसमें हमारे पास बेसिकली एक्शन रिसर्च है एक। ये फिनोमेना भी कोई नाइनटीन फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ के दरमियान में आके पॉपुलर हुआ। एक्शन रिसर्च को समझ लें तो ये लफ्ज़ आपको समझ आ जाएगा, जिसमें प्रोजेक्ट एवेल्यूएशन आ जाती है और एक्शन रिसर्च, ये दो बातें आ जाती हैं। यानी Evaluation Research की कैटेगरी में दो तरह की स्टडीज़ हैं, एक एक्शन रिसर्च से रिलेटेड होती हैं और दूसरी प्रोग्राम एवेल्यूएशन से रिलेटेड होती हैं। जो बातें मैंने इससे पहले आपसे अभी की वो प्रोग्राम एवेल्यूएशन से मुतल्लिक है। मैंने कोई प्रोजेक्ट बनाया, लॉन्च किया, फ़र्ज़ कर लीजिए मुल्क के करिकुलम रिफॉर्म्स से मुतल्लिक कोई काम डिज़ाइन किया, तो एक प्रोजेक्ट है और उस प्रोजेक्ट के अंदर फिर मुख्तलिफ एक्टिविटीज़, माइलस्टोन्स, उसके टारगेट्स, आउटकम्स बनी हुई थी। तो मैं ड्यूरिंग the process ये देखना चाहता हूँ कि किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जो आउटकम्स एक्सपेक्टेड थी, जो प्रोसेसेस ले डाउन किए गए थे, क्या वो उसी तरह कैरी आउट हो रहे हैं या नहीं हो रहे, उससे ज़रिए से जो टारगेट अचीव करना था वो हो रहा है या नहीं हो रहा। जब भी मैं इस तरह की कोई रिसर्च डिज़ाइन करता हूँ जो इस मकसद के लिए होती है, तो उसको आप प्रोजेक्ट एवेल्यूएशन या प्रोग्राम एवेल्यूएशन का नाम देते हैं और वो इवैल्यूएशन रिसर्चेस की टाइप्स में से एक है। इसी तरह एक्शन रिसर्च है, वो भी इसकी एक किस्म है Evaluation Research की, जिसमें आप जनरलाइज करने के लिए चीज़ों को स्टडी नहीं कर रहे, बल्कि मैं एक क्लास का टीचर हूँ और एक प्रॉब्लम पर्टिकुलरली मेरी क्लास में होती है, यानी और लोगों के साथ वो मसला नहीं है, मेरी क्लास के अंदर वो प्रॉब्लम मुझे सामने सामना करना पड़ता है। मैं उसको हल इसलिए करना चाहता हूँ कि क्लासरूम की एक्टिविटीज़ उसके बगैर आगे मूव नहीं कर सकती, तो मैं उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को उस क्लास के अंदर रहते हुए डेटा हासिल करके हल करता हूँ, उसको रिज़ॉल्व करता हूँ और ताकि मैं आगे चल सकूँ। इसमें मैंने जिस तरीके से रिज़ॉल्व किया, पहली बात कि ये प्रॉब्लम किसी और ग्रुप को होगा ये ज़रूरी नहीं। दूसरा, जिस तरीके से मैंने रिज़ॉल्व किया, अगर ये कहीं और हो भी जाता है तो मेरा ये दावा नहीं है कि आप मेरे वाला तरीका इस्तेमाल करें तो ये हल हो जाएगा। ये problem specific to that particular group है जिसको मैं स्टडी कर रहा हूँ, और मेरा इस रिसर्च से मकसद भी उस पर्टिकुलर ग्रुप के उस मसले का हल करना है ताकि मेरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स चलता रहे। सो, इस तरह की रिसर्च भी जब की जाती है तो इसको आप एक्शन रिसर्च कहते हैं, और ये भी इवैल्यूएशन रिसर्च के ज़ुमरे में आती है। यानी वो वाले डिसीजंस करना जो स्पेसिफिक टू ग्रुप है। इस इस रिसर्च की प्रोडक्ट्स, इसकी आउटकम्स, इसकी प्रैक्टिसेस सिर्फ वो मिलेंगी आपको जो कि उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए, उस पर्टिकुलर ग्रुप के लिए, उस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट के लिए रेलेवेंट हैं। इनकी जनरलाइजेबिलिटी वाला क्वेश्चन एग्जिस्ट नहीं करता, ना उसकी ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पे, is the new geography curriculum meeting teachers need? Class six seven eight nine ten के लिए कोई ज्योग्राफी करिकुलम बनाया गया। ये ज्योग्राफी करिकुलम टीचर्स की ज़रूरियात को पूरा करता है, यानी टीचर्स को इसको पढ़ाने के लिए जो इल्म चाहिए, जो टेक्निक्स चाहिए, जो मटेरियल्स चाहिए, क्या वो प्रोविजंस मौजूद हैं ताकि वो इसको इम्प्लीमेंट कर सकें। अगर मैं इस पे कोई स्टडी करना चाहता हूँ तो इसका मकसद देखिए जनरलाइजेबिलिटी नहीं है, किसी और सब्जेक्ट के लिए, किसी और मुल्क के लिए, किसी और एनवायरनमेंट के लिए नहीं। जहाँ मैंने ये करिकुलम इम्प्लीमेंट किया वहाँ के स्कूल में जो टीचर्स हैं वो इसका नॉलेज रखते हैं, इसके बारे में मटेरियल स्कूल में अवेलेबल है, इसके बारे में जो और ज़रूरियात हैं इसको इम्प्लीमेंट करने की, क्या वो मौजूद हैं या नहीं है। सिर्फ इतना देखना उसका मकसद है और उस प्रॉब्लम को उस जगह पे फिक्स करने के लिए मैं ऐसा कर रहा होता हूँ। सो जब भी मैं इस तरह की रिसर्चेस प्लान करूँगा तो मैं कहूँगा ये एवेल्यूएशन रिसर्च हैं। सो तीन टाइप में, बेसिक, अप्लाइड और एवेल्यूएशन।
बिल्कुल एक दूसरे से अपने दायरा कार में अलहदा अलहदा एग्जिस्ट करती हैं, इनमें ओवरलैप नहीं पाया जाता। ये बात अगर आप समझ जाएं तो हम कहेंगे कि हमें ये पता लग गया कि अगर आप पर्पस के लिहाज से रिसर्च को मुख्तलिफ़ ग्रुप्स में डिवाइड करें तो तीन ग्रुप्स में तकसीम किया जा सकता है। तो ये हमने दो तरीके से रिसर्च की ग्रुपिंग को सीखा, रिसर्च की ग्रुपिंग बाय मेथड और रिसर्च की ग्रुपिंग बाय जो उसके पर्पस हैं इसके लिहाज से।